Namaskaar dosto, मैं अरुण एक बार फिर से आप सभी का computer Practical Lab में हार्दिक स्वागत करता हूं। दोस्तों आज की video में बात करेंगे Mobile se measurement kaise kare। तो चलिए video की शुरुआत करते हैं। सबसे पहले बात कर लेते हैं कि जैसे हम अपने इंच टेप से या measurement tap से हम नाप निकालते हैं, वैसे आप ये काम Mobile से भी कर पाएंगे। तो बहुत ही सरल है ये काम, आज हम इस video में यही देखने वाले हैं। तो हम अपने Mobile के स्क्रीन पे आ चुके हैं और यहाँ पे हम अपने सबसे पहले एप्लीकेशन में जाएंगे और वहाँ पे इसको measurement मैं करके दिखाऊंगा आपको। तो video को last तक ज़रूर देखिए ताकि आपको पूरी तरीके से video समझ में आए कि measurement करना कैसे है। तो दोस्तों आपको सबसे पहले अपने यहाँ पे प्ले स्टोर में आ जाना है और प्ले स्टोर में आने के बाद यहाँ पे आपको मेज़र टाइप करना है। देखिए मेज़र टाइप कर रहा है तो ये सबसे फर्स्ट वाला जो ऐप है इसी को आपको यहाँ डाउनलोड करना है। तो जैसे मैं यहाँ क्लिक करता हूँ तो यहाँ डाउनलोड का ऑप्शन आ जाएगा। मैंने इसे डाउनलोड कर रखा है तो यहाँ सीधा इसे ओपन कर लेंगे। ओपन करने के बाद यहाँ पे देखिए ये आपको सारे measurement करके दिखाएगा, लेकिन measurement करने से पहले आप यहाँ पे थ्री डॉट पे क्लिक करेंगे तो यहाँ पे देखिए आपको ये सब चीज़ डिस्प्ले करेगा यूनिट में कि आप इसको इंचेस में निकालना चाहते हैं या फीट में, या फिर यहाँ पे अगर थ्री डॉट पे दोबारा से क्लिक करेंगे तो यहाँ एम एम या सेंटीमीटर में। तो जैसे भी आपको सेलेक्ट करना हो यहाँ पे इसका साइज़ बना के आप स्कैन कर सकते हैं। तो यहाँ देखिए ये मेरे पास मेज़र के नाम से एक ऐप है, मैंने इसको खोल लिया है और यहाँ से इसको ओपन करने के बाद यहाँ पे देखिए इसको इसको स्कैन करना है और अपने Mobile की जो डायरेक्शन है वो आपको सीधी रखनी है बिल्कुल। तो मैं देखिए अपनी किताब के ऊपर इसको कैमरे को बिल्कुल सीधा करके लेके आया हूँ और जैसे सीधे करके लेके आएंगे तो यहाँ पे डॉट डॉट आ जाएंगे। अब यहाँ पे देखिए आपको जो एक सर्कल आ रहा है ये डॉट आ गया है, यहाँ से आपको क्लिक करके इसको करना है। यहाँ पे एक प्लस का साइन दिखाई दे रहा है बॉटम में नीचे। यहाँ पे देखिए मैं नीचे लेके आया पहले डॉट को Mobile की डायरेक्शन से और यहाँ पे प्लस पे मैंने क्लिक किया। जैसे क्लिक किया मेरे पास एक डोर आ गई, एक लाइन आ गई। इससे मैं ऊपर की तरफ ड्रॉ करके लेके जा रहा हूँ क्योंकि मुझे इसका नाप निकालना है और जहाँ पे आपको उसका नाप ख़त्म करना है वहाँ पे इसको डॉट को फिर से प्लस कर देंगे। जैसे ही प्लस करेंगे तो ये देखिए इस एंगल को सेलेक्ट कर लेगा और सेलेक्ट करने के बाद यहाँ देखिए आपको यहाँ साइज़ को शो करेगा। तो यहाँ साढ़े दस का साइज़ आ रहा है। मैं आपको यहाँ पे फुट्टे के माध्यम से भी बताऊंगा कि क्या ये साइज़ बिल्कुल ठीक आया है। तो मैं देखिए यहाँ पे नाप के जब आपको दिखा रहा हूँ तो स्केल को थोड़ा सा जूम कर लेते हैं। तो यहाँ देखिए दस और दस के बाद ये उसका हाफ आ गया, साढ़े दस आ गया, ठीक है। तो इस तरीके से मैंने इसकी हाइट निकाल ली बुक की। अब इस बुक की अगर मुझे विड्थ निकालनी हो तो वो भी बहुत सरल है, उसके लिए भी आपको ज़्यादा कुछ नहीं करना। चलिए पहले स्केल को हटाते हैं।
और स्केल को हटा के मैं आपको दिखाता हूँ इसकी विड्थ कैसे निकालेंगे। तो यहाँ से इसको पहले क्लियर कर लेते हैं और क्लियर करने के बाद यहाँ पे हम इसको डॉट को यहाँ लेके आएंगे अपने लेफ़्ट में और यहाँ डॉट पे ला के रख के इसको प्लस के साइन को दबाएंगे मोबाइल में और जैसे ही इसको दबाएंगे तो लाइन आ जाएगी। फिर यहाँ पे आपको जहाँ तक ले जाके इसको छोड़ना है वहाँ छोड़ देंगे। तो मैं यहाँ बुक का मेरा ये एंड हो गया, यहाँ पे हम डॉट को प्लस कर देंगे। तो देखिए यहाँ पे ये इसने इसको सेलेक्ट कर लिया और साढ़े आठ साइज़ दिखा रहा है। चलिए एक बार इसको फुट्टे से नाप के देख लेते हैं, स्केल से नापेंगे हम इसे। तो अब देखेंगे यहाँ पे हम इसको थोड़ा सा जूम करके, तो हमारा स्केल जो है वो देखिए कुछ इस तरीके से दिखाने लगा। यहाँ देखिए आपको दिखा रहा है साढ़े आठ, ठीक है। यहाँ देखिए सात नंबर, आठ नंबर और आठ और नौ के बीच में ये देखिए बुक आपकी कंप्लीट हो गई है यहाँ तक साइज़ में। तो साढ़े आठ इसने इसका साइज़ दिखा दिया। तो कितना पावरफुल ऐप है ये कि आपको मोबाइल में ही सारी measurement करके दे दे रहा है ये। तो ऐसी और भी मज़ेदार वीडियो देखने के लिए आप इस computer Practical Lab को सब्सक्राइब कर सकते हैं और वीडियो अच्छा लगा हो तो लाइक कीजिए और ऐसी और भी वीडियो देखने के लिए चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। Thanks for watching.